नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है बालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 15 मई 2024 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है बुधवार का है, क्रोधिनाम संवत्सर है, सूर्य का उत्तरायण चल रहा है, ग्रीष्म ऋतु है, वैशाख महीने के शुक्ल पक्ष की आठवीं तिथि है, नक्षत्र आश्लेषा है, योग वृद्धि है। दिन का जो करण है वो विष्टि है और जो रात का करण है वह भव है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वो शुरुआत होगा सुबह दस बजकर तिरालीस मिनट से लेकर बारह बजकर तेईस मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर ग्यारह बजकर उनसठ मिनट से लेकर बारह बजकर सैंतालीस मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वो शुरुआत होगा दोपहर बारह बजकर तेईस मिनट से लेकर दो बजकर दो मिनट तक और यमगंड काल सुबह सात बजकर चौबीस मिनट से लेकर नौ बजकर चार मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है यह चंद्रमा कर्क राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा रवि, गुरु और हर्षल के साथ केंद्र योग करने जा रहा है। उसी प्रकार बुध के साथ त्रिकोण योग भी करने जा रहा है। दोपहर तीन बजकर पच्चीस मिनट के बाद यह चंद्रमा सिंह राशि में भ्रमण करेगा। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के राशि में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। दोपहर तीन बजकर पच्चीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके पंचम भाव में भ्रमण करेगा और आपके द्वितीय भाव में स्थित रवि और गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आप ही के राशि में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग भी करने जा रहा है। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय दोपहर के पहले बिल्कुल भी नहीं लेना। घर के जो लोग हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। दोपहर के बाद का जो समय है वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। आप काफ़ी ज़्यादा एक्टिव नजर आओगे, भाग्य का साथ भी काफ़ी अच्छा मिलता हुआ नजर आएगा। सिर्फ आपको आपके जो खर्च रहेंगे उस पर थोड़ा नियंत्रण रखना आवश्यक होगा, लेकिन दोपहर के बाद का जो समय है वो आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के व्यय भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। दोपहर तीन बजकर पच्चीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण करेगा और आप ही के राशि में स्थित रवि गुरु के साथ और आपके व्यय भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। दोपहर तक का जो समय है उसमें आपका घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है, काफ़ी ज़्यादा एग्जॉस्ट भी हो सकते हो, लेकिन किसी भी प्रकार का महत्वपूर्ण निर्णय नहीं लेना।
दोपहर के बाद का जो समय है उसमें आप घर पर रहना पसंद करोगे, आराम करना पसंद करोगे। आपके अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। दोपहर के बाद का समय उसमें आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिल सकते हैं। इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के लाभ भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। दोपहर तीन बजकर पच्चीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके तृतीय भाव में भ्रमण करेगा और आपके व्यय भाव में स्थित रवि गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके लाभ भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग भी करने जा रहा है। काफ़ी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके दोपहर के बाद का जो समय है उसमें काफ़ी ज़्यादा एक्टिव नजर आओगे। दोपहर तक का जो समय है उसमें आपके खर्चे वगैरह ज़्यादा हो सकते हैं। किसी भी प्रकार के इन्वेस्टमेंट या फिर इन्वेस्टमेंट के बारे में कोई भी निर्णय या फिर खर्चे के बारे में कोई भी निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। दोपहर के बाद का जो समय है वो आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। महत्वपूर्ण निर्णय या फिर किसी को कोई कमिटमेंट, प्रॉमिस वाली बातें दोपहर के बाद आप कर सकते हो। आपके जो मित्र परिवार है उनसे उनसे आपको काफ़ी अच्छी मदद मिल सकती है। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के दशम भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। दोपहर तीन बजकर पच्चीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके द्वितीय भाव में भ्रमण करेगा और आपके लाभ भाव में स्थित रवि गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है और आपके दशम भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग भी करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आज आपका कॉन्फिडेंस एनर्जी लेवल काफ़ी अच्छी देखी जाएगी, लेकिन स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना होगा। महत्वपूर्ण निर्णय आज दोपहर तक नहीं लेना। दोपहर के बाद का जो समय है उसमें आपको कुछ अच्छे फायदे मिल सकते हैं, कुछ अच्छे लाभ मिल सकते हैं। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड महत्वपूर्ण निर्णय दोपहर के बाद आप ले सकते हो। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के भाग्य भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा केंद्र करने जा रहा है। दोपहर तीन बजकर पच्चीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आप ही के राशि में भ्रमण करेगा और आपके दशम भाव में स्थित रवि और गुरु के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है और आपके भाग्य भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। काफ़ी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। किसी भी प्रकार के निर्णय छोटे हो या बड़े दोपहर तक बिल्कुल भी नहीं लेना। दोपहर तक का जो समय है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेसफुल हो सकता है। हालांकि दोपहर के बाद का जो समय है आपके लिए काफ़ी ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। आपके जो मित्र परिवार उनसे मुलाकात हो सकती है, कुछ अच्छी इन्वेस्टमेंट भी हो सकती है। आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड महत्वपूर्ण निर्णय नहीं लेना।
इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के अष्टम भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। दोपहर तीन बजकर पच्चीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके व्यय भाव में भ्रमण करेगा और आपके भाग्य भाव में स्थित रवि और गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है और आपके अष्टम भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। पैसे से रिलेटेड किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय दोपहर तक नहीं लेना। दोपहर के बाद का जो समय है उसमें आपका घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है, लेकिन अनपेक्षित लाभ वगैरह भी मिल सकते हैं। कुल मिला के देखा जाए तो अशुभ दिन आपके लिए साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के सप्तम भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। दोपहर तीन बजकर पच्चीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके लाभ भाव में भ्रमण करेगा और आपके अष्टम भाव में स्थित रवि और गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है और आपके सप्तम भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग भी करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड थोड़े बहुत स्ट्रेस दोपहर तक आने की संभावना थोड़ी ज़्यादा बन रही है। आपके जो सहकर्मी या फिर वरिष्ठ होंगे उनके साथ आपकी जो रिलेशनशिप है उसमें थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है, ध्यान रखना आवश्यक होगा। उसी प्रकार दोपहर के बाद का जो समय है उसमें आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी जो रिलेशनशिप है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। सिर्फ थोड़ा स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के षष्ठ भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। दोपहर तीन बजकर पच्चीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके दशम भाव में भ्रमण करेगा और आपके सप्तम भाव में स्थित रवि और गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है और आपके षष्ठ भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग भी करने जा रहा है। दोपहर तक का जो समय है उसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। हालांकि आपका जो कॉन्फिडेंस है वो काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। दोपहर के बाद का जो समय है उसमें जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंटेशन के काम आप कर सकते हो। कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलते हुए भी नजर आएंगे। लेकिन अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के पंचम भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। दोपहर तीन बजकर पच्चीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके भाग्य भाव में भ्रमण करेगा और आपके षष्ठ भाव में स्थित रवि और गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है और आपके पंचम भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग भी करने जा रहा है। महत्वपूर्ण निर्णय है, दिन है आपके लिए, खास करके आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। स्वास्थ्य से रिलेटेड प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस आज दोपहर तक आने की संभावना ज़्यादा बन रही है। दोपहर के बाद का जो समय है वो काफ़ी अच्छा और शुभ फलदायी साबित होगा। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। दिन आपके लिए दोपहर के बाद का जो समय है वो शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के चतुर्थ भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। दोपहर तीन बजकर पच्चीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके अष्टम भाव में भ्रमण करेगा और आपके पंचम भाव में स्थित रवि और गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है और आपके चतुर्थ भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना होगा। उन साथ छोटे मोटे बातों को लेकर तकरार हो सकती है। दोपहर के बाद का जो समय है उसमें स्वास्थ्य के बारे में परेशानियां ज़्यादा आ सकती है। खुद के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के तृतीय भाव में स्थित हर्षल के साथ ये चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। दोपहर तीन बजकर पच्चीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके सप्तम भाव में भ्रमण करेगा और आपके चतुर्थ भाव में स्थित रवि और गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है और आपके तृतीय भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। दोपहर तक का जो समय है उसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय छोटे हो या बड़े बिल्कुल भी नहीं लेना। स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में भी ध्यान देना आवश्यक होगा। दोपहर के बाद के जो समय है उसमें आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी जो रिलेशनशिप है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के द्वितीय भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा केंद्र करने जा रहा है। दोपहर तीन बजकर पच्चीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके षष्ठ भाव में भ्रमण करेगा और आपके चतुर्थ भाव में स्थित रवि और गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र करने जा रहा है और आप ही के द्वितीय भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। दोपहर तक का जो समय है उसमें अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। दोपहर के बाद का जो समय है उसमें स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना आवश्यक होगा। आपके खर्चे वगैरह ज़्यादा हो सकते हैं। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड महत्वपूर्ण निर्णय दोपहर के बाद का जो समय है उसमें ले सकते हो। कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए मिला जुला साबित होगा। तो दोस्तों ये था दिनांक बारह दिनांक 15 मई 2024 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना और अपना ये जो चैनल है brahmandsiddhi astro इसे भी लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।